अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों, आज हम बात करेंगे induction motor और synchronous motor k Rpm में क्या फ़र्क होता है। Induction motor. दोस्तों, आपने देखा होगा induction motor induction motor में मोटर में 2800 Rpm होते हैं। Synchronous motor में दोस्तों 3000 Rpm होते हैं। ठीक है दोस्तों, और इसमें दोस्तों आपने देखा होगा 1500 Rpm आ जाते हैं। दोस्तों इसमें 1400 Rpm आ जाते हैं। और दोस्तों इसमें आपके 1000 Rpm आ जाते हैं। दोस्तों इसमें 900 Rpm आ जाते हैं। ये आपने देखा होगा। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि जो इन दोनों मोटरों में फ़र्क है, आज हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे कि ये 3000 Rpm और 2800 Rpm में क्या फ़र्क है और ये किस तरह से आते हैं। तो दोस्तों हर मोटर में दो पार्ट होते हैं, हर मोटर के दो पार्ट होते हैं। एक रूटर होता है दोस्तों, नंबर टू स्टेटर होता है। ठीक है दोस्तों, स्टेटर आ गया दोस्तों। रूटर हमारा मूव करने वाला पार्ट होता है दोस्तों। रूटर ये हमारा है, देखिए स्टेटर आ, ये मोटर स्टेटर आ गया है, ये हमारा रूटर आ गया है दोस्तों। ये वाला रूटर है, ये स्टेटर है। तो ये मूव करने के लिए होता है ताकि हम कोई भी मैकेनिकल इससे अपने वर्किंग करवा सकें। ठीक है, स्टेटर हमारा मैग्नेटिक फील्ड बनाता है, ये हमारा मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। तो दोस्तों आपने देखा होगा synchronous motor में जो उसका आर्मेचर होता है उसके अंदर भी वाइंडिंग हुई होती है, और जो इसको वाइंडिंग हुई होती है उसको हम डीसी वोल्टेज देते हैं। ठीक है दोस्तों, उसको इसके आर्मेचर को यानी कि इसके रूटर को हम डीसी वोल्टेज से ऑपरेट करवाते हैं और इसके स्टेटर को हम थ्री फेज़ या सिंगल फेज़ सप्लाई देते हैं। ठीक है दोस्तों, synchronous motor की बात कर रहा हूँ मैं, ये synchronous motor है, इसके आर्मेचर में वाइंडिंग हुई होती है। ठीक है दोस्तों, इस वजह से इसका जो फार्मूला है 120 ज़रबे दोस्तों फ्रीक्वेंसी ओवर पोल। अब आंसर जो हमारा निकलेगा, अगर फॉर एग्जांपल मैं ले लेता हूँ यहाँ पे 120 ज़रबे frequency sorry 50 hertz four pole ले लेता हूँ, तो दोस्तों हमारा आंसर आएगा 1500 Rpm synchronous motor का। ठीक है दोस्तों, 1500 Rpm हमारे आ गए इसके। अब induction motor पे मेंशन होता है 1400 Rpm, उसकी क्या वजह है? इसके रूटर में, सिंक्रोनस रूटर में वाइंडिंग हुई होती है, induction motor का जो रूटर होता है उसके अंदर वाइंडिंग नहीं हुई होती। ठीक है, तो, तो उस पर हम डिस्कस करेंगे। दोस्तों जब हम इसको स्टेप हमारा ये रूटर आ जाता है सिंक्रोनिक्स रूटर, देखो दोस्तों एन एस सिंक्रोनिक्स ये आ गया दोस्तों, और ये हमारा आ गया दोस्तों रूटे अपना induction motor का फार्मूला। ठीक है दोस्तों, synchronous motor rotating magnetic field की स्पीड होती है, रूटर का जो मैग्नेटिक फील्ड स्पीड होती है। और दोस्तों रूटर जो हमारा induction motor का होता है उसकी रूटर की स्पीड, रूटर की स्पीड कम होती है, जो कि रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है, इसके साथ रूटर ने घूमना है। जो इसके अंदर दोस्तों ये देखो, ये हमारा मोटर आ गई है, ठीक है, ये हमारा रूटर आ गया है। इस पर मेंशन कर देता हूँ induction motor का, induction motor, induction motor का। ठीक है दोस्तों, अब इसको हमने थ्री फेज सप्लाई दी induction motor को, ये स्टेटर को, ठीक है, और इसके रूटर में वाइंडिंग नहीं हुई होती, ठीक है, और इसका सप्लाई मैग्नेटिक फील्ड बनती है। रोटर जब मैग्नेटिक फील्ड बनाता है तो इसके अंदर जो एयर स्पेस होती है वो 0.5 एम एम होती है। ठीक है दोस्तों, 0.5 एम एम होती है। रूटर और स्टेटर के दरमियान जो एयर गैप होता है 0.5 एयर गैप होता है, मैग्नेटिक फील्ड की ताकत है, जो मैग्नेटिक फील्ड की ताकत है एयर गैप स्पेस को पार करके तब रूटर को पकड़ता है। ठीक है दोस्तों, कहने का मतलब दोस्तों ये है, अब ये हमने इसको सप्लाई दी है, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड बन रही है हमारी, ये हमारा जो गैप आ रहा है ये वाला 0.5 एम एम का आ रहा है। जब मैग्नेटिक फील्ड बनेगी तो इसके अंदर जो स्पेस है रूटर के और मैग्नेटिक फील्ड के अंदर जो 0.5 एम एम की स्पेस आती है उसको क्रॉस करके मैग्नेटिक फील्ड ने रूटर को घुमाना है।
जो हमारा रूटर जब घूमेगा तो इसकी पावर कम हो जाती है रूटर की, तो इसमें लॉस हो जाता है Rpm का। ठीक है दोस्तों, Rpm का लॉस हो जाता है, इसलिए हमें रूटर पर स्पीड कम मिलती है। उसकी निस्बत हमें रूटर पे फ्रिक्वेंसी, मैंने जैसे कि बताया फार्मूला ये आ रहा है, हमारे फोर पोल की मोटर है तो उसमें 1500 Rpm आ रहे हैं, ये synchronous motor के आ रहे हैं। ठीक है दोस्तों, synchronous motor के। और अगर हमारी induction motor है तो हमारे वो Rpm आएंगे 1400 Rpm four pole motor के। उसका जैसा कि मैंने आपको बताया है, हमारी ये स्टेटर है और ये हमारा रूटर है। एयर गैप जो इसके अंदर आएगा उसको स्पेस को क्रॉस करके तब इसने इसको रूटर को घुमाना है, जिसकी वजह से हमारे Rpm में कमी आती है और इसकी स्पीड कम हो जाती है। ठीक है दोस्तों, ये इसके Rpm है। दोस्तों हमारी ये N S minus N R, ठीक है दोस्तों, एन एस आ गया ये दोस्तों। अभी दोस्तों मैं दिखाता हूँ सीरियल नंबर आ जाते हैं दोस्तों ये हमारे। ठीक है दोस्तों, एन एस, ये हमारा एन एस आ गया दोस्तों, ये हमारा induction motor का आ गया दोस्तों। इसमें हमारे आ रहे हैं एन एस synchronous motor में तीन हज़ार Rpm, और इसमें आ रहे हैं हमारे पंद्रह सौ Rpm, और इसमें आ रहे हैं हमारे दोस्तों एक हज़ार Rpm, और इसमें आ रहे हैं दोस्तों हमारे सात सौ पचास Rpm। ठीक है, तो टू पोल की मोटर में हमारे इसमें आएंगे अट्ठाईस सौ Rpm, इसमें दोस्तों चौदह सौ Rpm आ जाएंगे, और इसमें दोस्तों हमारे नौ सौ Rpm आ जाएंगे। दोस्तों इसमें हमारे सात सौ Rpm आ जाएंगे, सॉरी दोस्तों इसमें छः सौ Rpm आ जाएंगे। अब दोस्तों जो इस फार्मूले के मुताबिक जो हम निकालेंगे वो हमारी रुकावट इसमें निकलेगी। अब जैसा कि ये तीन हज़ार Rpm अट्ठाईस अट्ठाईस सौ Rpm आ रहे हैं, ठीक है। अब ये देखो दोस्तों, इसको हमने ना ज़रब देनी है इससे हज़ार सौ से, तो हमारा परसेंटेज निकल आएगा। फॉर एग्जांपल मैं दे देता हूँ स्लिप। अब इसकी दोस्तों स्लिप लिख लेते हैं यहाँ पे, जो हमारी रुकावट है Rpm की। ठीक है दोस्तों, इसकी स्लिप जो आ रही है मोटर की, इसमें दो दो सौ का डिफरेंट आ रहा है, और इसमें दोस्तों सौ का डिफरेंट आ रहा है, और इसमें भी दोस्तों सौ का डिफरेंट आ रहा है। ठीक है, और इसमें दोस्तों आ रहा है डेढ़ सौ का डिफरेंस आ रहा है। कहने का मतलब ये है दोस्तों, अभी इसका फार्मूला लेते हैं। दोस्तों ये देखो 200 लिखा है मैंने, जो इसकी स्लिप है, इसको हमने तीन synchronous को हमने यहाँ पे तीन हज़ार दे दिया, ठीक है, और आ गया हमारा। अब सौ से हमने इसको डिवाइड किया है तो कितना हमारा परसेंटेज आ जाता है जो Rpm में आ जाता है, वो सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट हर एक मोटर का आ जाता है इसमें, ठीक है, हर एक मोटर का इसमें हमारा ये डिफरेंट आएगा। अगर दोस्तों आपको पोल, दोस्तों पोल क्या होता है, पोल क्या होता है, two pole, four pole, six pole, eight pole. अगर आपको इस चीज़ का नहीं पता कि पोल क्या होता है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, तो मैं इंशाल्लाह इस पे भी एक नई वीडियो बनाऊंगा कि पोल किसे होती है। मैं आपको बताऊंगा ये पोल क्या होता है। मोटर वाइंडिंग के अंदर जो हम वाइंडिंग होती है उसको पोल बोलते हैं, तो वो किस तरह से बोलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। उम्मीद है कि आपको इस चीज़ का पता चल गया होगा कि हमारा लॉस induction motor और synchronous motor के जो Rpm में क्या डिफरेंट आता है, वो इसी जो आपको मैंने ये थ्योरी बताई इसके मुताबिक ये जो डिफरेंस आता है वही आता है। ठीक है दोस्तों, ओके।